साथियों, आज देश अपने कार्बन फूर्ट्प्रिन की 30 से 35 प्रतिशत तक कम करने का लक्ष लेकर के आगे बढ़ रहा है। दुनिया के सामने जब ये बात लेकर के मैं गया, दुनिया को अचरत था, क्या भारत ये कर सकता है। दुनिया के लिए काम किया जा रहा है। इसमें भी आप सभी के लिए अनेक अनेक सम्भावनाएं हैं। देश की एनर्जी सिकुरिटी से जुड़े स्टार्ट अप एकोसिस्टिम को मजबूत करने के लिए भी लगातार काम हो रहा है। इस सेक्टर के आप जैसे स्टूडन्स और प्रोफेशनल्स के लिए एक विशेश फंड भी बनाया गया है। अगर आपके पास भी कोई आइडिया हो, कोई प्रोडक्ट हो या कोई कंसेप्ट हो जिसे आप इंक्वेट करना चाहते हैं। तो ये फंड आपके लिए एक बहतरीद आउसर भी है, एक सरकार की तरफ से तौफ़ा भी है। वैसे मुझे ऐसास है कि आज जब मैं आप से ये बाते कर रहा हूँ, तो थोड़ी चिंता भी होगी। आप सोच रहोंगे कि कोरोना का समय है, पता नहीं, कब सब ठीक होगा, और इन में से आपके मन में जो चिंता आती हैं, वो स्वाभाविक भी हैं। एक ऐसे समय में graduate होना, जब पूरी दुनिया इतने बड़े संकट से जूज रही हैं, ये कोई आसान बात नहीं है। लेकिन, लेकिन याद रखिये, आपकी ताकत, आपकी ख्षमताएं, इन चुनोतियों से भी कहीं जादा बड़ी हैं। इस विश्वास को कभी खोना मत। प्रॉब्लेम्स क्या हैं? इससे ज़्यादा महत्वपुन ये हैं कि आपका परपज क्या है? आपके प्रेप्रसिज क्या है? और आपका प्लान क्या है? और इसलिए ये जरूरी है कि आपके पास एक परपज हो। प्रेप्रसिज तै हो और उसके लिए बहुत ही परफेक्ट प्लान भी हो। क्योंकि ऐसा नहीं है कि आप अपने जीवन में पहली बार किसी कठिनाई का सामना कर रहे होंगे। ऐसा भी नहीं है कि ये चुनोती भी आखरी चुनोती होगी। ऐसा नहीं है कि सफल व्यक्तियों के पास समस्याई नहीं होती। लेकिन जो चुनोतीयों को स्विकार करता है, जो चुनोतीयों का मुकामला करता है, जो चुनोतीयों को हराता है, समस्याउं का समधान करता है, आखिर जिन्दगी में वो ही सफल होता है। झाल झाल